गाइस तो आज जो है हम टेट जो आर्ट्स का paper है उसको सॉल्व करने जा रहे हैं। तो आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है, प्रसिद्ध यूनानी इतिहासकार मेगस्थनीज किस भारतीय शासक के शासनकाल में भारत आए? तो इसका जो सही आंसर है वो हमारा ऑप्शन नंबर सी चंद्रगुप्त है। जो मेगस्थनीज थे वो चंद्रगुप्त मौर्य के समय में भारत आए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, चौथ क्या है? तो इसका जो सही आंसर है वो हमारा ऑप्शन डी है। चौथ जो है वो एक मराठाओं द्वारा लगाया गया टैक्स था। तो यहाँ पर जो है शिवाजी द्वारा पड़ोसी राज्यों पर लगाया गया भूमि कर। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा सिक्सटी थर्ड, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो आपका जो सही आंसर है वो हमारा ऑप्शन ए लॉर्ड कैनिंग। जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनंत मंठ अनंत मठ के लेखक कौन है? इसका जो सही आंसर है वो हमारा ऑप्शन सेकंड बंकिम चंद्र चटर्जी। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद हिंदी को संघ की राजभाषा का दर्जा दिया गया है? तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन नंबर सेकंड अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस ए। तुगलकनामा किसने लिखा था? तो इसका जो सही आंसर है वो हमारा option number second Amir Khusro. जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, गायत्री मंत्र की रचना किसने की थी? तो गायत्री मंत्र की रचना ऑप्शन ए विश्वामित्र ने करी थी। इसके अलावा जो हमारा सिक्सटी एट्थ क्वेश्चन है, राष्ट्रीय सुरक्षा राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस मातृत्व दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका जो सही आंसर है वो हमारा option number A eleventh April. जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, who was the last governor general of independent India? तो इसका जो सही आंसर है, इंडिपेंडेंट इंडिया का लास्ट गवर्नर जनरल जो था वो राजगोपालचारी थे। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which of the following amendment reduce the voting age from twenty one to eighteen years from the election general elections? तो इसका जो सही आंसर है वो है option D sixty one amendment. Bharat के राष्ट्रपति को शपथ कौन दिलाता है? तो भारत के राष्ट्रपति को जो है वो शपथ chief justice of supreme court दिलाते हैं। जो which operation was carried out by the Indian government to evacuate its citizens from the war from Ukraine? तो भारतीयों को बचाने के लिए जो था ऑपरेशन गंगा चलाया गया था। सेवेंटी थर्ड, बीवी का मकबरा कहाँ पर स्थित है? तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन नंबर सी औरंगाबाद है। सारे जहाँ से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, इस इस ये जो पोएम थी ये किसने लिखी थी? तो ये जो लिखी थी वो हमारा ऑप्शन सी मोहम्मद इकबाल।
1947 में भारत की आज़ादी के समय भारत का जो इंग्लैंड का सम्राट कौन था? इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन सी जॉर्ज सिक्स्थ। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, total members in the security councils are. तो सुरक्षा परिषद में टोटल मेंबर्स कितने होते हैं? तो टोटल जो होते हैं वो पंद्रह मेंबर्स होते हैं। बुद्ध चरित्र जिसे बौद्धों की रामायण कहा जाता है, इसके रचनाकार कौन हैं? तो इसका जो सही आंसर है वो हमारा ऑप्शन ए अश्वघोष है। निम्नलिखित में से किस, किसे भारत का मुख्य न्यायाधीश, राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति की सेवा करने का गौरव प्राप्त हुआ है? इसका जो सही आंसर है option A justice M Hidayatullah. निम्नलिखित में से कौन सा बिल जो है वो केवल लोकसभा में पेश किया जाता है? तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन ए धन विधेयक। Which layer of atmosphere बादल, which layer from the atmosphere is free from cloud? तो स्ट्रेटोस्फीयर और ट्रोपोस्फीयर दोनों में क्लाउड्स होते हैं, तो इसका जो सही आंसर है वो मेसोस्फीयर है। Which strait that separates India from Sri Lanka? तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन बी पाक स्ट्रेट। कश्मीर को भारत से जोड़ने वाला दर्रा कौन सा है? ऑप्शन सी बनिहाल पास। कर्क रेखा निम्नलिखित में से किस राज्य से होकर गुजरती है? तो ऑप्शन डी राजस्थान। निम्नलिखित में से किस स्थान में शोम्पेन जनजाति पाई जाती है? शोम्पेन जो जनजाति है वो अंडमान निकोबार में पाई जाती है। जिला परिषद is the राज, जिला परिषद पंचायती राज प्रणाली का स्तर है। इसका ये जो है ऑप्शन सी तीसरा स्तर। निम्नलिखित में से कौन चरमपंथी नेता थे? यानी which of the following was extremist leader? इसका जो सही आंसर है वो option A Aurobindo Ghosh. Veto किस भाषा से लिया गया है? वीटो जो है वो लैटिन भाषा से लिया गया है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में गर्मपंथी और नरमपंथियों के बीच विभाजन हुआ था? तो उसको हम सूरत स्प्लिट कहते हैं। विश्व का सबसे बड़ा प्रायद्वीप कौन सा है? तो ऑप्शन बी अरब प्रायद्वीप। अशोक ने किस बौद्ध भिक्षु से बौद्ध शिक्षा, बौद्ध धर्म की शिक्षा ग्रहण की थी? तो इसका जो आंसर है वो option D Upagupta. Thank you.